नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो मित्र, हम बात करेंगे आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशि फल की, यानी कि मित्र दिनांक 22 मार्च 2022 का दिन कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। मित्रों, पंचांग के अनुसार देखें तो 22 मार्च को मंगलवार का वार है, साथ में चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि है और मित्रों स्वाति नक्षत्र है और सूर्य जो है वह मीन राशि में विराजमान रहेगा। तो वही दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों वह तुला राशि के उपरांत वृश्चिक राशि में संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का अगले 24 घंटों में आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा। मित्रों, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं, क्या खुशखबरियां हैं, समस्त बातों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो मित्रों, सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी मां से प्यार करते हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों, वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरु जी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों, हमारे गुरु जी कहते हैं कि पत्थर सदैव हथौड़े की अंतिम चोट से टूटता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि पहले की सभी चोटें बेकार गई हो। इसी तरह मित्रों, इसका ताल्लुक हमारे जीवन से भी है कि सफलता निरंतर प्रयासों का ही परिणाम है। जी हाँ मित्रों, जब तक आप निरंतर प्रयास पहले भी करते आए हैं और अभी भी करेंगे तो आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी। इसलिए मित्रों, जीवन में हमेशा मेहनत करते रहिएगा, क्योंकि मेहनत का फल आज नहीं तो कल अवश्य मिलेगा। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए मित्रों, अब बात करते हैं आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की। तो मित्रों, ध्यान से सुनिएगा कि भविष्य से संबंधित नकारात्मक विचार दूर करने की कोशिश करें और किसी मित्र के साथ अपने भावनाओं को बांटने की कोशिश करें। जी हाँ मित्रों, उनकी मदद से आपको समस्याओं का हल जरूर प्राप्त होगा और परिवार के किसी व्यक्ति की सेहत से संबंधित चिंता आपको हो सकती है। मित्रों, जब तक आप अपनी भावनाओं को किसी के साथ बांटेंगे नहीं, तब तक आपको समस्याओं का हल प्राप्त भी नहीं होगा और मार्ग भी नहीं प्राप्त होगा। इसलिए मित्रों, खुद को घुटन महसूस ना होने दे। यदि आपके जीवन में कोई समस्याएं हैं तो लगता है कि कोई अपना है तो आप अवश्य शेयर कीजिए। वहीं ध्यान रखिएगा कि अनेक अवसर प्राप्त होने के बाद भी उनका ठीक से इस्तेमाल आप नहीं कर पाएंगे। और पार्टनर के द्वारा बोली गई बातों को समझने की कोशिश करें, क्योंकि पार्टनर आपको अच्छे से समझ रहा है और जब तक आप पार्टनर को ध्यान नहीं दे पाएंगे, पार्टनर की तरफ आप सही से बर्ताव नहीं कर पाएंगे, तो इस वजह से आपके रिश्ते डगमगा सकते हैं। साथ ही मित्रों, आपको ध्यान रखना है कि मानसिक रूप से थकान महसूस होगी, लेकिन इस कारण किसी भी काम में बाधाएं नहीं आएगी। जो कार्य चल रहे हैं वह चलते रहेंगे और परिवार के लोगों के साथ रिश्तों में आपको उतार चढ़ाव नजर आएगा, लेकिन आप उनके पक्ष को समझने की कोशिश करेंगे और बड़ी खरीदारी से संबंधित दुविधा आपको महसूस हो सकती है। जी हाँ मित्रों, करियर से संबंधित जो प्रश्न मन में उठ रहे हैं उनका जवाब अनुभवी व्यक्ति से प्राप्त करने की कोशिश करनी होगी। अनुभवी व्यक्ति द्वारा ही आपको जीवन में आगे के नए मार्ग मिलेंगे। और मित्रों, लव रिलेशनशिप में उतार चढ़ाव महसूस होंगे, लेकिन स्थिति नकारात्मक नहीं है। जी हाँ, लेकिन आप सोच सोच कर उसे नकारात्मक बना सकते हैं, तो ज़्यादा सोचे ना मित्रों, क्योंकि जब आप ज़्यादा सोच विचार करेंगे तो इस वजह से परिस्थिति भी नकारात्मक बनेगी और आपके कार्य भी नहीं बनेंगे। मित्रों, मानसिक रूप से होने वाली तकलीफों को सुलझाने की जिद आपके लिए और तकलीफ बढ़ा सकती है, इसलिए ज़्यादा जिद ना करें। साथ ही आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि जो भी भावनाएं आपको महसूस हो रही है उन्हें पूरी तरह से समझने की कोशिश करनी होगी, क्योंकि आप ऊपरी मन से इन भावनाओं को देखकर थोड़ा सा व्याकुल हो रहे हैं। और मित्रों, तभी परिस्थिति के साथ समझौता कर पाना आपके लिए संभव होगा जब तक आप उन्हें समझने की कोशिश नहीं करेंगे। परिवार के लोगों के द्वारा डाले गए दबाव की वजह से कुछ निर्णय मर्जी के खिलाफ लेने पड़ सकते हैं। तो वैवाहिक जीवन में भी आपके उतार चढ़ाव इस समय बन रहा है मित्रों, इस बात का ध्यान रखिएगा कि सोच विचार करके किसी निर्णय तक आप पहुंच पाएंगे और उस पर टिके रहने की भी कोशिश आपको करनी होगी। भावनाओं को नियंत्रण में रखना अति आवश्यक है, क्योंकि मित्रों भावनाओं में आकर ही आप अक्सर गलत फैसले ले बैठते हैं। तो कुछ लोगों के साथ बातचीत भी कम हो सकती है, लेकिन वक्त के साथ ये रिश्ता सुधरता हुआ नजर आएगा और इस रिश्ते के सकारात्मक परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। वहीं करियर से संबंधित चिंता दूर होने की वजह से अपने काम को बड़े स्तर पर कर पाना आपके लिए संभव होगा और पार्टनर के साथ बातचीत कम होने से चिंताएं बनी रह सकती है। जी हाँ मित्रों, इस बात का भी विशेष ध्यान रखिएगा कि भौतिक सोफों की अपेक्षा बढ़ सकती है, जिसके लिए आप क्षमता से अधिक पैसा खर्च करते हुए नजर आएंगे। लेकिन मित्रों, अपने कर्जों को मिटाने की कोशिश बढ़ानी होगी, वरना भविष्य में आर्थिक परिस्थिति जटिल बन सकती है। तो मित्रों, आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि जितनी अपनी क्षमता है, अर्थात जितना चादर है उतने ही पैर पसारिएगा, क्योंकि यदि आप ज़्यादा खर्च करेंगे तो इस खर्च के चक्कर में मित्रों आपको आर्थिक स्थिति से जूझना पड़ सकता है। काम से संबंधित कॉन्ट्रैक्ट को स्वीकार करने से पहले पेमेंट से संबंधित बातचीत को स्पष्ट रूप से करना होगा और रिलेशनशिप संबंधित निर्णय आपके आगे बढ़ने लगेंगे।
वहीं आपको पेट में जलन महसूस हो सकती है, तो पेट में यदि आपको कुछ गड़बड़ी दिखे तो आप या तो आयुर्वेदिक चीजों का सेवन करें या फिर तुरंत किसी अच्छे चिकित्सक से सलाह लें। और तनाव रहने से सेहत में बिगाड़ नजर आ सकता है, तो ज्यादा तनाव को अपने ऊपर हावी ना होने दें। पूरा आराम करने पर ध्यान देने की आवश्यकता होगी और नींद से संबंधित समस्या बढ़ती हुई नजर आ रही है और मन में उत्पन्न हो रही चिंता का हल ढूंढने में वक्त लगेगा। मित्रों, अपनी इच्छा शक्ति को बनाए रखें। जी हाँ, काम से संबंधित बातें अधूरी रहने से काम का तनाव बढ़ सकता है और पार्टनर के साथ बातचीत ठीक रहने के बाद भी वाद विवाद वाली स्थिति बन रही है और एंग्जाइटी का दूर करने के लिए थेरेपिस्ट की मदद आपको जरूर लेना है। एक साथ कई बातों के बारे में सोच विचार करने की वजह से आपका मन भटकता रहेगा और चंचलता भी बढ़ती हुई नजर आ रही है। मित्रों, किसी व्यक्ति के लिए आपके मन में जलन की भावना है तो उसे दूर करने की कोशिश करनी होगी, वरना आप अपनी ऊर्जा नकारात्मक बनाकर खुद का नुकसान कर सकते हैं। जी हाँ मित्रों, इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप लोगों की तरक्की से जले नहीं, बल्कि अपनी तरक्की से लोगों को जलाएं। युवाओं को बेकार की बातों को दूर रखकर अपने काम पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता होगी, क्योंकि मित्रों आपका यह जो समय है, यह समय है अपनी मंजिल पर अपनी नजरें गड़ाए रखना गड़ाए रखना। इसलिए मित्रों ध्यान रखिएगा कि आप अपनी जो भी नजरें हैं, जो भी मार्ग हैं, उन्हें लक्ष्य की ओर ही लेकर जाएं। पार्टनर से संबंधित सोच विचार बार बार बदलने की वजह से रिलेशनशिप में अस्थिरता महसूस होगी। आपकी जिम्मेदारी ठीक से समझने की कोशिश करनी होगी। जी हाँ मित्रों, क्योंकि जब तक आप अपनी जिम्मेदारियों को ठीक से नहीं समझ पाएंगे तो आप अपनी जिम्मेदारियों का अवलोकन भी नहीं कर पाएंगे। लोगों की अपेक्षाएं आपसे बढ़ रही है, लेकिन अपनी क्षमता को ध्यान में रखते हुए नई जिम्मेदारी स्वीकार करना है या नहीं, यह तय करना होगा। मानसिक रूप से खुद को मजबूत बनाए रखना आपके लिए फिलहाल के समय में अत्यंत आवश्यक होगा। वहीं मित्रों, करियर से संबंधित बनाई गई योजना की चर्चा फिलहाल किसी भी व्यक्ति के साथ बिल्कुल ना करें और पार्टनर को भावनात्मक स्वरूप से आपके सहयोग की जरूरत होगी और जब आपका सहयोग पार्टनर को प्राप्त होगा तो आप देखेंगे कि किस तरह आपके जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन आ रहा है। मित्रों, जीवन संबंधित अनावश्यक बातों को दूर करके केवल अपने व्यक्तिगत विकास पर ध्यान देना होगा। आपके साथ आपके लिए यह संभव भी हो सकता है। परिवार के लोगों के साथ बातें आपकी स्पष्ट होने लगेगी, इस कारण रिश्तों में थोड़ा बदलाव भी जरूर नजर आएगा और लोगों को उनकी गलती का एहसास दिलाते समय कठोर शब्दों का उपयोग ना करें।
महिलाओं की बात करें तो महिलाओं के लिए बिजनेस संबंधित काम की शुरुआत करना संभव होगा, यश भी आसानी से मिलेगा और कठिन परिस्थिति में पार्टनर का साथ बिल्कुल ना छोड़े। मेहनत और लगन से आप अपनी परिस्थिति में बदलाव ला सकते हैं। अभी तक प्राप्त हो रहे अपयश की वजह से नकारात्मक विचार और गुस्सा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अपने नकारात्मक विचारों का प्रभाव अन्य लोगों के जीवन पर ना हो, इस बात का खास ध्यान रखना होगा। और किसी भी व्यक्ति के साथ बिजनेस संबंधित डील करने से पहले व्यक्ति के पिछले समय को जानने की कोशिश करें, व्यक्ति को अच्छे से परखें, क्योंकि कभी-कभी आप व्यक्तियों को परखने में मात खा जाते हैं, जिस वजह से आपको जीवन में आगे चलकर केवल धोखे ही मिलते हैं। तो व्यक्तियों को परखना आपकी जिम्मेदारी है। मित्रों, वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मित्रों कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। और मित्रों, दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा।